हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Anant Vijay Soni और आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके YouTube channel AVS tech Anant Vijay Soni में। जैसा कि आपने देखा होगा कि अभी कुछ दिन पहले ही मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि आप google adsense का अप्रूवल कैसे ले सकते हैं। उसमें मुझे कुछ लोगों ने कमेंट किया कि वो यूट्यूब के प्रोसेस के बारे में जानना चाहते हैं कि क्या उनकी कंडीशंस रहा करती है और कैसे आपको अप्रूवल मिलता है। तो अभी रिसेंटली मैंने भी अपना एक और चैनल यहाँ पे अप्रूव करवाया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं इस टाइप का आपको एक मैसेज आएगा, congratulations your YouTube channel AVS reviews has been accepted in the YouTube partner program and is now able to monetize on YouTube. आप अपने अब यूट्यूब वीडियोस को मोनेटाइज कर सकते हैं, ठीक है। तो यही पूरा प्रोसेस मैं आज आपके लिए बताने वाला हूं कि आप कैसे एक यूट्यूब चैनल को मोनेटाइज कर सकते हैं। जैसे कि आप यहां पे भी देख सकते हैं, ये दिखाई दे रहा है welcome to YouTube partner program, congratulation you have been accepted into the YouTube partner program, you can now monetize your video and contact support. ये देखिए 14 जून 2021 को आया था। तो आप ये समझ लीजिए कि अभी से तकरीबन 2-3 दिन पहले ये चैनल मोनेटाइज हुआ था। यहाँ पे आप इसकी पूरी वो सारी चीजें भी देख सकते हैं। लेकिन मैं आपको इसके पहले का प्रोसेस आपको बताऊंगा कि आपको क्या-क्या चीजें करनी पड़ती हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने अभी मोनेटाइजेशन पे क्लिक किया है और यहाँ पे आप देख सकते हैं 1020 मेरे सब्सक्राइबर हो चुके हैं और जो 4000 रिक्वायर्ड टाइम है वो भी यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। 4000 घंटे का जो टाइम होता है। अब आपको यहाँ पे अप्लाई now पे क्लिक करना है, then आपको स्टेप 1 पे स्टार्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपसे ये पूरी एक्सेप्ट करने के लिए बोला जाता है, यहाँ पे आपको एक्सेप्ट करना है और एक्सेप्ट टर्म्स पे आपको क्लिक कर देना है। और इसके साथ ही आप यहाँ पे इसकी YouTube terms of services, YouTube partner program policy वगैरह भी चेक कर सकते हैं। ये सब करने के बाद आपको एक्सेप्ट टर्म्स पे क्लिक कर देना है और अभी आप यहाँ पे देखेंगे कि ये जो है ये हमारा स्टेप 1 कंप्लीट हो जाएगा। और अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा स्टेप 1 यहाँ पे कंप्लीट हो गया। Then आपको स्टेप 2 पे क्लिक करना है और स्टार्ट पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपका अगर कोई एग्जिस्टिंग अकाउंट है वो भी आप कनेक्ट कर सकते हैं, या फिर अगर आप चाहें तो आप नया अकाउंट भी बना सकते हैं। चूंकि मेरे पास एक ऑलरेडी एग्जिस्टिंग अकाउंट है इसीलिए मैं यहाँ पे दूसरा अकाउंट नहीं बना रहा हूं, क्योंकि जो adsense की पॉलिसी है उसके हिसाब से आप सिर्फ और सिर्फ एक ही अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। एंड then आपको अपना ईमेल सेलेक्ट करना है यहाँ पे, और आप यहाँ पे देख सकते हैं जो भी आपकी इंफॉर्मेशन रहेगी, जो भी आपका adsense अकाउंट रहेगा वो आप यहाँ पे लिंक कर सकते हैं। यहाँ पे आपको एक्सेप्ट एसोसिएशंस पे क्लिक करना है और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अभी ये आपको दोबारा यूट्यूब पे लेके जाएगा। और अभी हम यूट्यूब पे आ चुके हैं और यहाँ पे आप देखेंगे कि अभी आपका सेकेंड स्टेप भी कंप्लीट हो जाएगा। और थर्ड स्टेप में आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। थर्ड स्टेप जो है वो प्रोसेस होता है रिव्यू का, कि आपका जैसे ये चीज रिव्यू हो जाती है then आपका कंप्लीट प्रोसेस हो जाता है। और ये जो प्रोसेस मैंने किया था, ये मैंने 11 जून को किया था और तकरीबन 14 जून को मेरा अकाउंट अप्रूव हो गया था। और अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं, जब मैंने यहाँ पे दोबारा मोनेटाइजेशन पे क्लिक किया तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा एडसेंस यहाँ पे लिंक आपको दिखाई दे रहा है एसोसिएटेड ऑन 11 जून। जैसा कि मैंने आपको बताया कि 11 जून को मैंने अप्लाई किया था और यहाँ पे आप मेल देख सकते हैं कि 14 जून को अप्रूव हो गया था। मतलब मुश्किल से तीन दिन का टाइम लगा और यहाँ पे अकाउंट अप्रूव हो जाता है। अब सिर्फ आपको करना एक काम है कि ऑब्वियसली बात है 4000 आवर्स आपका वॉच टाइम होना चाहिए और कम से कम 1000 सब्सक्राइबर होना चाहिए। और ये आपका एक साल का क्राइटेरिया है कि हर साल आपका अगर इतना नहीं होगा तो आपका मोनेटाइजेशन बंद हो जाएगा। अभी यहाँ पे मैं आपको डैशबोर्ड में दिखा दिया करता हूं कि अभी जो यहाँ पे अर्निंग शुरू हो गई है तकरीबन 0.8 कुछ मैंने लास्ट टाइम देखा था, आप यहाँ पे देख सकते हैं 0.8 मतलब कहा जाए तो अभी कुछ इस पे खास इतने व्यूज नहीं आ रहे हैं, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं तकरीबन लास्ट 48 डेज में 108 व्यूज आए हैं, तो कुछ इतनी यहाँ पे अर्निंग हो रही है। मान लीजिए कहा जाए तो कुछ ना कुछ अर्निंग शुरू हो गई है और बहुत जल्दी ये चैनल भी ग्रो हो जाएगा। यहाँ पे अगर देखा जाए तो मैंने कुछ इतने खास वीडियो नहीं है, मुश्किल से इसमें 15 से 20 वीडियो है और इतने में ही मैंने इस चैनल को मोनेटाइज करवा लिया। तो ये एक सिंपल सा प्रोसेस मैं आपको बताना चाहता था कि आपको कौन सा प्रोसेस है जिसके थ्रू आप मोनेटाइज करवा सकते हैं। अगर आपके लिए ये चीज जानना है कि आप व्यूज कैसे लेके आ सकते हो, अपने चैनल को फास्ट कैसे ग्रो कर सकते हो, तो आप मुझे कमेंट कीजिए, उसके लिए भी मैं आपके लिए वीडियो बना के दूंगा। क्योंकि ये जो चैनल है ये मैंने बहुत ही फास्ट ग्रो किया है और अगर आप इसमें व्यूज वगैरह देखेंगे तो व्यूज वगैरह भी मैंने बहुत अच्छे यहाँ पे लेके आया हूं। और यहाँ पे आप ऐसा भी नहीं कर सकते कि एड्स वगैरह आप नहीं चला सकते हो। अगर आप एड्स चलाओगे कि आपने मान लीजिए गूगल का एड चलाया तो उसके थ्रू जो व्यूज आएंगे ना वो भी यहाँ पे काउंट नहीं होते हैं। कि आप अगर चाहते हो कि आप अपने ये जो वीडियोस होते हैं अगर आप इनको प्रमोट करते हो तो प्रमोट करने के बाद जो आप यहाँ पे देखोगे आपको एक प्रमोट का ऑप्शन आता है। अगर आप ये प्रमोट करते हो तो आप ये समझ के रखिए कि उससे आपको कोई फायदा नहीं होगा और वो चीज ये काउंट नहीं करते हैं। तो ये गलती भी आप मत करना कि ये जो प्रमोशन है ये आप मत चलाना। अगर आप चाहें तो आप फेसबुक पे या किसी और एक्सटर्नल एड्स का आप सहारा ले सकते हैं। तो मैंने अपने चैनल इसको बहुत जल्दी ग्रो कर लिया और आप यहाँ पे देख सकते हैं अभी तकरीबन एक दो दिन पहले ये मोनेटाइज भी हो चुका है और लास्ट 28 डेज में आप देख सकते हैं तकरीबन 19.3 के व्यूज आए हैं। और अभी मैंने कुछ टाइम से कुछ चीजें बंद कर रखी हैं तो इसमें इतने खास व्यूज नहीं आ रहे हैं, लेकिन अभी आप देखना कि तकरीबन एक महीने में मैं इसको 100 डॉलर पे भी लेके जाऊंगा कि एक महीने में ये 100 डॉलर भी अर्निंग करके देगा। फिर उसके बाद 300, 400, 500 ऑब्वियसली बात है अच्छी खासी अर्निंग करेगा। तो ये पूरा अगर आप प्रोसेस जानना चाहते हो और सारी चीजें आपको लाइव दिखाऊंगा मैं कि लाइव आप चैनल को कैसे ग्रो कर सकते हैं, वो सारी चीजें मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक है। तो अगर आप ये सारी चीजें देखना चाहते हैं, आप अपने चैनल को ग्रो करना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट जरूर कीजिए। तो I hope यहाँ पे जो मेरा एक छोटा सा इंटेंशन था कि आप अपने चैनल को मोनेटाइज कैसे कर सकते हैं, उसका प्रोसेस मैं बताना चाहता था, जो कि मैंने ऑलरेडी किया हुआ है और आपको सारी चीजें मैंने शो कर दी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं चैनल भी मोनेटाइज हो चुका है। तो I hope ये पूरा प्रोसेस आपको समझ में आ गया होगा। अभी आपका यूट्यूब मोनेटाइजेशन से रिलेटेड कोई भी डाउट है या किसी भी टाइप का आपका इशू है तो आप मुझे कमेंट जरूर कीजिए, मैं आपके कमेंट्स के जरूर रिप्लाई करूंगा। तो बस दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलता हूं एक नए वीडियो में एक न्यू टिप्स और ट्रिक्स के साथ। Thank you दोस्तों।